तो चलो दोस्तों, हम लोग अभी इस क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं। इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स दोनों डिस्कस करेंगे, क्योंकि दोनों एकदम एग्जैक्टली रिलेटेड है, ठीक है। तो चलो चालू करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि it shows a trapezium A B C D. हमारे पास ए बी सी डी एक ट्रपेजियम है, ठीक है। ए बी सी डी एक ट्रपेजियम है। ट्रपेजियम एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल होता है जिसके opposite sides, one pair of opposite sides parallel होती है and the other is non parallel. ये दोनों पैरेलल हैं बट ये दोनों पैरेलल नहीं है, ठीक है। तो जब भी किसी क्वाड्रिलेटरल में one pair of opposite sides parallel हो और दूसरे नॉन पैरेलल हो तो वो क्वाड्रिलेटरल को हम ट्रपेजियम कहते हैं, ठीक है। तो A B is parallel to C D, okay. P is the mid point, अरे वाह, पी मिड पॉइंट दिया हुआ है, वेरी नाइस। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं दोस्तों, सॉरी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पी जो है हमारा, ये देखो पी जो है हमारा ये मिड पॉइंट है, ठीक है, बहुत बढ़िया। P is mid point of A D and P R, ये पूरी line P R A B को पैरेलल है, ए बी को, ठीक है, पी आर ए बी को पैरेलल है, लेकिन ए बी तो सी डी को पैरेलल है, पी आर ए बी को पैरेलल है, लेकिन ए बी तो सी डी को पैरेलल है क्योंकि ट्रेपेजियम है। तो ये तीनों लाइंस आपस में पैरेलल हुई, ये पहले ही क्लियर रखो, ठीक है। ये तीनों लाइंस आपस में पैरेलल है, ये डायग्राम में भी एरो मार्क किया हुआ है और नहीं भी एरो मार्क किया हो तो तुम्हें समझ में आना चाहिए कि पी आर ए बी को पैरेलल है, पी आर ए बी को पैरेलल, लेकिन ए बी डी सी को पैरेलल है, तो ये तीनों पैरेलल हुए आपस में, तीनों लाइंस आपस में पैरेलल है, ठीक है। प्रूफ करो कि ये जो पी आर है, पी आर है वो हाफ है ए बी और सी डी के सम का, इसके और इसके सम का हाफ है पी आर, ठीक है। ये प्रूफ कैसे करेंगे, बहुत आसान है, देखो कैसे करना है। चलो आप सब लोग पहले इस ट्रायंगल की बात करो, ये देखो ये ट्रायंगल दिख रहा है, वेरी गुड। ये ट्रायंगल का नाम क्या है दोस्तों, ये ट्रायंगल का नाम है ए बी डी। इस ए बी डी ट्रायंगल में बताओ पी कौन है, पी मिड पॉइंट है, क्वेश्चन में दिया है पी मिड पॉइंट है। क्या इस मिड पॉइंट से एक पैरेलल लाइन निकली है? हाँ सर, ये पूरी पी आर पैरेलल है ना, मतलब ये लाइन पैरेलल है ना, तो पी से मिड पॉइंट से जब भी पैरेलल लाइन निकलती है, ठीक है, मिड पॉइंट से जो पैरेलल लाइन निकली है वो सामने वाले साइड को मिड पॉइंट पे कट करेगी, ये कॉन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट कहता है, ठीक है। So by converse of mid point theorem I can say कि Q is, Q is mid point of B D, ठीक है। वापस पी मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट से निकली पैरेलल लाइन, तो सामने वाला पॉइंट भी मिड पॉइंट होगा, converse of mid point theorem से सामने वाला पॉइंट मतलब क्यू, क्यू मिड पॉइंट होगा इस बी डी का, ठीक है। चलो तुम्हें ये पता चल गया कि क्यू मिड पॉइंट है, और साथ ही साथ, साथ ही साथ पी क्यू हाफ होगा ए बी का, ठीक है। तो पहली पार्ट आपने कर ली, आपको पता चल गया भैया कि पी क्यू, पी क्यू जो है वो हाफ है ए बी का, ठीक है, चलो अब इधर की बात करते हैं। अब आप ना ये वाला ट्रायंगल ले लो, सब लोग अभी इस ट्रायंगल पे ध्यान देखो, इधर आ जाओ, बी सी डी, इस ट्रायंगल पे ध्यान देना, ठीक है। इस ट्रायंगल में बताओ क्यू कौन है, क्यू कौन है? क्वेश्चन में तो नहीं दिया है, बट अभी अभी हमने फर्स्ट पार्ट में प्रूफ किया कि क्यू मिड पॉइंट भी है, ठीक है। तो क्यू मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट से क्या निकली है? पैरेलल। तो जब भी किसी मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन निकलती है तो सामने वाले साइड को जहां पे भी मिलेगी वो मिड पॉइंट होगा, मतलब ये आर जो है वो मिड पॉइंट होगा और क्यू आर हाफ होगी सी डी का, क्यू आर आधा होगा थर्ड साइड सी डी का। देखो क्यू मिड पॉइंट है बी डी का, क्यू से निकली पैरेलल, बरोबर, तो सामने वाला जो पॉइंट है आर वो भी मिड पॉइंट हुआ, तो क्यू आर जो हुआ वो हाफ हुआ, आर तो मिड पॉइंट हुआ ही, converse of mid point theorem से आर तो मिड पॉइंट हो ही गया, और साथ ही साथ क्यू आर आधा हुआ बी डी का, वेरी गुड, क्यू आर आधा हुआ बी डी का, ठीक है। अब हमें देखो क्या प्रूफ करना है, हमें चाहिए पी आर। हमने बात करी है पी क्यू की, हमने बात करी है क्यू आर की, ठीक है। तो हमने बी डी की, अ, पी क्यू की बात करी है, फिर क्यू आर की बात करी, तो हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये प्रूफ हो जाएगा, जो चाहिए वो हो जाएगा। देखो इतना आसान समय, इधर converse of mid point theorem लगेगा, इधर भी converse of mid point theorem लगेगा और दोनों को ऐड कर देंगे। चलो करते हैं इसको थोड़ा वापस एक बार ध्यान से करना है प्रूफ, ठीक है। प्रूफ क्या करेंगे, पहले लेंगे in triangle, in triangle A B D, in triangle A B D P is mid point, किसका मिड पॉइंट है, P is mid point of A D, P mid point है ए डी का, एंड, एंड पी क्यू जो है पैरेलल है, पी क्यू लाइन पैरेलल है, किसको पैरेलल है, ये इसका मिड पॉइंट है और पी से पैरेलल लाइन निकली है, पी क्यू पैरेलल है किसका, पी क्यू पैरेलल है ए बी का। अगर पी क्यू पैरेलल है ए बी का तो by converse of mid point theorem, by converse of mid point theorem I can say that P Q, uh, sorry Q, Q is a mid point, mid point of किसका मिड पॉइंट है, बी डी का। Q is mid point of B D and साथ ही साथ P Q is half of A B, बरोबर। ये है तुम्हारा converse of mid point theorem से। क्यू मिड पॉइंट हो गया, मिड पॉइंट से पैरेलल निकली तो सामने वाला पॉइंट भी मिड पॉइंट हो गया और ये इसकी हाफ होगी। बढ़िया हो गया काम। अब रेड वाले ट्रायंगल में ले लो सेम चीज, in triangle BDC, in triangle BDC क्या कह सकते हैं, Q is mid point.
of B D, पहले ही प्रूफ कर चुका हूँ Q is mid point of B D, है कि नहीं। और साथ ही साथ क्यू मिड पॉइंट है बी डी का, और साथ ही साथ क्यू आर, ये जो लाइन है क्यू आर, ये पैरेलल है, Q R is parallel to C D, Q R is parallel to C D. So by converse, by converse of mid point theorem, mid point theorem के कॉन्वर्स है, जब भी किसी मिड पॉइंट से पैरेलल निकलेगी तो by converse of mid point theorem सामने वाला पॉइंट आर विल बी, या R is mid point of, R mid point होगा किसका, बी सी का, और साथ ही साथ एंड, एंड क्यू आर, ये जो क्यू आर होगी वो हाफ होगी सी डी की, ठीक है। ये भी आ गया इक्वेशन नंबर टू। अब हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे, ठीक है। Adding, adding equation one and two, P Q is half of A B and Q R is half of A B, इनको ऐड करेंगे। ऐड करने के लिए लेफ्ट लेफ्ट से ऐड होगा, मतलब P Q plus Q R is equals to, P Q plus Q R is equals to half A B plus half C D, half A B plus half C D, ठीक है। P Q plus Q R क्या होता है, P Q plus Q R होता है पी आर, पी आर, और ये हाफ हो गया किसका, ए बी, हाफ कॉमन निकाला, हाफ निकल गया कॉमन, तो A B plus C D, और यही तो हमें प्रूफ करना था, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रीन वाले ट्रायंगल में converse of mid point theorem, इधर भी converse of mid point theorem, तो फिर कॉन्वर्स मिड पॉइंट थ्योरम लगाने के बाद दोनों को ऐड कर दो, तुम्हारा प्रूफ हो गया, ठीक है। अब इस सम को ध्यान से वापस समझो कि अल्टीमेटली आपने प्रूफ किया तो क्या किया, आपको ये चीज एज अ थियरम याद करना है। सर और एक थियरम, हाँ, एक ऐसा नॉलेज पर्पस के लिए याद रखो क्योंकि नेक्स्ट सम में इसी को सॉल्व करेंगे, इसी को यूज करेंगे, ठीक है। आपने किसी तरह से अभी बहुत अच्छे से दो बार कॉन्वर्स लगा के, ठीक है, प्रूफ कर दिया कि ये जो ट्रेपेजियम होती है, जो भी ट्रेपेजियम होता है, जैसे यहाँ पे ट्रेपेजियम था हमारे पास, ट्रेपेजियम के नॉन पैरेलल साइड्स, ये नॉन पैरेलल, इनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करके जो लाइन आती है पी आर, वो हाफ होगी, जो लाइन होगी पी आर वो हाफ होगी इस दो, इन दोनों के सम के बराबर, ठीक है। ये ए बी है, ये सी डी है। तो आपने प्रूफ किया कि पी आर हाफ है A B plus C D का। और इस चीज को याद रखना, किसी भी ट्रेपेजियम में नॉन पैरेलल साइड्स के मिड पॉइंट को अगर आपने ज्वाइन किया, नॉन पैरेलल साइड्स के मिड पॉइंट को ज्वाइन किया, तो ये जो लाइन मिलेगी ये हाफ होगी किसकी, नीचे वाले की नहीं, ऊपर वाले की नहीं, दोनों के सम का, दोनों के सम का हाफ होगा, ठीक है। ये कोई मिड पॉइंट थ्योरम नहीं है कि ट्रेपेजियम में दो मिड पॉइंट ज्वाइन किया, ना ना, मिड पॉइंट थ्योरम तो ट्रायंगल में लगता है। आप ऐसे मत करना कि P mid point R mid point, therefore ना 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 ना, therefore P R half of A, ना ना ना, ये ट्रेपेजियम, ये ट्रायंगल थोड़ी है, ट्रायंगल में मिड पॉइंट लगता है, देखो ट्रायंगल में मिड पॉइंट लगता है, बरोबर, ट्रायंगल है ही नहीं यहाँ पे, यहाँ पे ट्रेपेजियम है। अभी अभी हमने इस सम से क्या सीखा कि ट्रेपेजियम के नॉन पैरेलल साइड्स के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने से जो लाइन मिलती है वो हाफ होती है दोनों पैरेलल साइड्स के सम का, ठीक है, पैरेलल साइड्स जो होती है उनके सम का हाफ होता है, ठीक है, कौन, मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन। अब ये चीज जो हमने अभी अभी सीखी इसको हम नेक्स्ट सम में अप्लाई करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर 6 में, क्वेश्चन नंबर 6 में हम लोग को एक ट्रेपेजियम दिया है, ए बी सी डी एक ट्रेपेजियम दिया है। आगे देखो M and N are the mid points, M भी मिड पॉइंट है और एन भी मिड पॉइंट है, दोनों मिड पॉइंट है, ठीक है। Are the mid points of the non parallel sides A D and B C respectively. Find first part, first part में फाइंड क्या करना है, एम एन फाइंड करना है, एम एन फाइंड करना है। जब ए बी दिया हुआ है 11, दोस्तों ए बी दिया हुआ है 11, ये दिया हुआ है 11 सेंटीमीटर और ये ऊपर वाला दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। ये 11 दिया है, ये 8 दिया है इनका, और हमें एम एन निकालना है। तो हम चाहें तो इस पूरे सम को पहले अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं मतलब I can, अगर ये सम 4 मार्क्स के लिए आता है या उससे ज़्यादा के लिए आता है, एक ही पार्ट पूछा हुआ है, तो इस केस में आपको करना क्या पड़ेगा, आपको देखो क्या करना पड़ेगा, पहले आपको ये बी डी को ज्वाइन करना पड़ेगा, इधर नाम देना पड़ेगा मान लो पी, ठीक है। अब आप बोलोगे ये ट्राइंगल देखो, ये ट्राइंगल देखो ध्यान से, बरोबर, और आपको ये चीज़ें अप्लाई करनी पड़ेंगी। क्या अप्लाई करनी पड़ेगी, चलो यार एम मिड पॉइंट है, एम एक मिड पॉइंट है, जैसे हमने पिछला सम प्रूफ किया उसी तरह से आपको प्रूफ करना पड़ेगा। लेकिन इस सम में हमें वैल्यूज दी हुई है और पूछी है, तो ये पूरा प्रूफ करने का जरूरत नहीं है। प्रूफ करना हमने पिछले सम में सीखा है कैसे प्रूफ किया है। अभी तो एज अ थियरम उसको याद रखा है हमने। क्या याद रखा है कि ट्रेपेजियम के नॉन पैरेलल साइड्स के मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करने से, ट्रेपेजियम के नॉन पैरेलल साइड्स के मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करने से जो लाइन मिलती है, मिड पॉइंट से ज्वाइन करके जो लाइन मिलती है वो हाफ होती है पैरेलल साइड्स के सम के। इस चीज को हमने पिछले सम में प्रूफ किया था इतना अच्छे से, ठीक है, ये प्रूफ कर लिया था। अभी हम यहाँ पे इसको यूज करेंगे, बहुत इजी है। चलो first part, so what we know, हम कहेंगे we know, we know M N, जो एम एन है वो हाफ है A B plus C D का, ठीक है। उसमें से आपने हमें एम एन दे दिया है, एम एन निकालना है, ए बी दिया है आपने 11, सो 11 प्लस 8 हो जाएगा 19, ठीक है। सो एम एन आ जाएगा दोस्तों हाफ ऑफ 19, मतलब ये आ जाएगा 9.5 सेंटीमीटर। ये हो गया फर्स्ट पार्ट।
ठीक है, ये एम एन आ गया। चलो इसी का सेकेंड पार्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट में क्या बोला है, सेकेंड पार्ट में बोला है कि ए बी फाइंड करो, ए बी फाइंड करो, और दिया क्या है, दिया है डी सी ट्वेंटी, ये दिया है ट्वेंटी और एम एन दिया है ट्वेंटी सेवन, और ये फाइंड करना है। वापस वही चीज़ हम लिखेंगे, वी नो, क्या, what we know, we know that M N is half of A B plus C D, ठीक है, एम एन की वैल्यू दी हुई है ट्वेंटी सेवन, सब्सटीट्यूट करेंगे, हाफ सेम रहेगा, ए बी फाइंड करना है दोस्तों, और सी डी, सी डी ट्वेंटी दिया हुआ, ठीक है। पहले इस टू को इधर लेके आओ, ट्वेंटी सेवन इंटू टू हो जाएगा fifty four is equals to A B plus twenty, twenty यहाँ पे माइनस में आ जाएगा तो ए बी आ जाएगा थर्टी फोर सेंटीमीटर। देखो दोस्तों हो गया, ठीक है, सेकेंड पार्ट भी हो गया। थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में क्या बोला है, थर्ड पार्ट में बोला है डीसी फाइंड करो, डीसी फाइंड करना है, और क्या क्या दिया है, एम एन दिया है फिफ्टीन और ए बी दिया है ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ये दोनों सम इसी, इसी चीज़ पे डिपेंडेंट थे, इसी चीज़ को, ये चीज़ अगर आपको पता होगी तो कर सकते हैं, ठीक है। तो थर्ड, थर्ड पार्ट भी कर लेते हैं दोस्तों। थर्ड पार्ट कह रहा है, वापस कहेंगे वी नो, क्या पता है हमको, we know that M N is half of A B plus C D, ठीक है, it is half of A B plus C D. सब एम एन की वैल्यू दी है fifteen, fifteen is equal to half of A B दिया है ट्वेंटी थ्री और सी डी फाइंड करना है, ठीक है। ये इधर आ जाएगा थर्टी हो जाएगा is equal to twenty three plus C D, और सी डी आ जाएगा दोस्तों सेवन सेंटीमीटर, ठीक है, दैट्स इट, हो गया, ठीक है। Question number five and six were based, question number six was based on this knowledge that we proved in question number five. Okay.